सात दशक से भी ज़्यादा से भारत के बड़े पूंजीपतियों के कुराज तले पिसती घुटती मेहनत कश जनता त्राही त्राही कर उठी है। वह करा रही है, हमें चाहिए आज़ादी, पूंजीवाद से आज़ादी, लूट दमन से आज़ादी। इसके जवाब में पूंजीपतियों के लठैत, भगवा फांसीवादी हाथों में पिस्तौलें लहराते हुए, तलवारें लहराते हुए सड़क पर उतर रहे हैं। वे कह रहे हैं, आओ सामने, किसे चाहिए आज़ादी, हम देंगे आज़ादी। जनता अडानी अंबानी की तानाशाही के खिलाफ, मोदी शाह के उस कुराज के खिलाफ जो बड़े पूंजीपतियों की तिजोरियाँ भरने के लिए चलाया जा रहा है, उसके खिलाफ संगठित हो रही है, उसके खिलाफ आवाज उठा रही है, उसके खिलाफ प्रतिवाद कर रही है, तो संघियों के गिरोह ये भगवा सियार सड़कों पर आ रहे हैं, वे ललकार रहे हैं देश के गद्दारों को, गोली मारो सालों को। उनका ये देश जिसे वे एक हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं, दरअसल उनके विचार में पूंजीपतियों की तानाशाही है। पूंजीपतियों के नेतृत्व वाला, अडानी अंबानी के अधिनायकत्व वाला देश, हिंदू राष्ट्र वे चाहते हैं, जिसमें आप और हम सब बेजुबान मेमने बनकर, गुलाम बनकर, सिर झुकाकर सिर्फ इन सरमाएदारों की तिजोरियाँ भरने के लिए काम करें, किसी भी तरह का प्रतिवाद ना करें, किसी भी तरह का आ, कोई भी प्रतिरोध ना करें, न बोलें, न लिखें, न सोचें, न सवाल करें। इस तरह का एक राज्य वे चाहते हैं, उसे बनाना चाहते हैं, और उसे बनाने के लिए वे उन सब लोगों को गोली मारना चाहते हैं जो उनके विचार में गद्दार हैं। और ये गद्दार और कोई नहीं है, ये सब गद्दार वे हमें समझते हैं, आपको हमें समझते हैं, आप और हम सब उनकी निगाह में गद्दार हैं।
क्योंकि वे समझते हैं कि हम उनके आका पूंजीपतियों का दिया खाते हैं और साथ ही गुर्राते हैं। हम हड़ताल करते हैं, हम प्रतिवाद करते हैं, हम प्रतिरोध करते हैं, इसलिए हम गद्दार हैं। वे आपको, हमें सबको गोली मारना चाहते हैं, हमें तलवारों और गोलियों के साय में उसके आतंक में रखना चाहते हैं। लेकिन उनकी एक दिक्कत है, वे हम सब पर एक साथ हमला नहीं कर सकते। हम करोड़ों में हैं और ये सीआर सिर्फ मुट्ठी भर हैं। पूंजीपतियों के पालतू भगवा संघी मुट्ठी भर हैं और इस देश की मेहनत कश जनता जो इन पूंजीपतियों की फैक्ट्रियों में, खदानों में, खेतों में खट रही है, अपना पसीना बहा रही है, वो करोड़ों में है। ये मुट्ठी भर जाहिल इन करोड़ों लोगों पर शासन नहीं कर सकते, वे उन्हें गोली नहीं मार सकते। उन पर अपनी हुकूमत चलाने के लिए, उन्हें अपने नियंत्रण में रखने के लिए, पूंजीपतियों के जुए तले रखने के लिए ये उन्हें बांटते हैं, उन्हें विभाजित करते हैं, उसे उन्हें हिंदू मुस्लिम जाट और चमार के नाम पर, जाति के नाम पर, संप्रदाय के नाम पर, धर्म के नाम पर उन्हें विभाजित करते हैं, उन्हें बांटते हैं। उनमें फूट डालकर ये उन्हें आपस में लड़ाते हैं, उनकी एकता को कमजोर करते हैं, उन्हें हिस्सों हिस्सों में बांटकर पराजित करने और पूंजीपतियों को विजय दिलाने के लिए षड्यंत्र करते हैं। वे सबको एक साथ नहीं हरा सकते, लेकिन टुकड़ों टुकड़ों में टूटे हुए जातियों संप्रदाय में बटे हुए मजदूर वर्ग को वे आसानी से हरा सकते हैं और अपनी सत्ता को कायम कर सकते हैं, उसे चलाए रख सकते हैं। लूट लूट और शोषण के राज को वे चलाए रख सकते हैं। सांप्रदायिकता इन फांसीवादियों का औजार है। ये फांसीवाद और कुछ नहीं है, यह पूंजीवाद का जहरीला फंड है। इस फंड को कुचलने की चुनौती मजदूर वर्ग को स्वीकार करनी है। उसे मेहनतकश जनता के हिस्सों को अपने चारों तरफ़ जमा करते हुए फांसीवाद को चुनौती देनी है, उसकी चुनौती का मुकाबला करने के लिए उसे सड़क पर आना है। मजदूर वर्ग को बांटने वाली यह विभाजनकारी कुटल नीति जो हमें हिंदू, मुसलमान, सिख और ईसाई बनाती है, वास्तव में फांसीवादियों की ऐसी नीति है जिसके चलते वे हमें एक एक करके हराएँगे। पहले वे मुस्लिमों को हराएँगे, मुस्लिम गद्दारों को हराएँगे, फिर वे ईसाई गद्दारों को हराएँगे, फिर वे सिख गद्दारों को हराएँगे और फिर वे हिंदू गद्दारों को कुचलेंगे। वे सारी मेहनत कश जनता को अंततः पूंजीपतियों की लूट और दमन के जुए के नीचे रख छोड़ेंगे। फांसीवादियों का उद्देश्य किसी हिंदू मुस्लिम का राज कायम करना नहीं है। उनका उद्देश्य अडानी अंबानी के उस राज को चलाए रखना, बनाए रखना है जो पहले से कायम है। वे उस राज को नई धार देना चाहते हैं, नए दांत देना चाहते हैं। फांसीवादी इस राज के औज़ार हैं। वे पूंजीवाद का विषैला फन हैं। वे मजदूर वर्ग को, मेहनत कश जनता को बांटना चाहते हैं और अडानी अंबानी के इस राज को सुदृढ़ करना चाहते हैं, उसे मज़बूत करना चाहते हैं। देश के गद्दारों को गोली मारो सालों। तो ये देश जिसे वे कायम करना चाहते हैं, यह हिंदू राष्ट्र जिसे वे बनाना चाहते हैं, वास्तव में अडानी अंबानी की और भी नंगी तानाशाही है, उनकी और भी क्रूर तानाशाही है, जो मौजूदा राज्य है, वह भी कम क्रूर नहीं है, वह भी तानाशाही है, लेकिन वह लोकतंत्र के पर्दे के पीछे छिपी हुई है। फांसीवादियों को अब इस पर्दे की कोई ज़रूरत नहीं है। संविधान, लोकतंत्र, इस सारे ढकोसले को भी जो सत्तर साल से पूंजीपतियों ने चलाया है मजदूरों को धोखा देने के लिए, इसको भी उठा करके एक तरफ़ फेंक देना चाहते हैं। वे पूंजीपतियों को कह रहे हैं कि इस सबको कायम रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये सब बोझ है, इसको उठा के फेंक दो कूड़ेदान के अंदर। अब हम आ गए हैं। हम खुली नंगी तानाशाही चला सकते हैं। और वे इसे चला रहे हैं। वे आपको, हमें सबको गद्दार बताकर गोलियों से मारने की धमकी दे रहे हैं, आतंक फैला रहे हैं और करके भी दिखा रहे हैं। उन्होंने ये शुरू कर दिया है। वे हमें दिखा रहे हैं कि देखिए, हम सिर्फ़ कह ही नहीं रहे हैं, हम ये मार भी सकते हैं। सबसे नीचे के आदमी को जो हतोत्साहित है, हताश है, निराश है, जिसे पूंजीवाद पीस रहा है, उसे फांसीवाद अपना औज़ार बना रहा है। उसे खुद यही पूंजीवाद जो उस आदमी को तबाह कर रहा है, उसे लूट रहा है, खुद यही पूंजीवाद उसे अपनी प्रतिरक्षा में, अपने राज की प्रतिरक्षा में अपने मोहरे की तरह इस्तेमाल कर रहा है। वह उसी को आदेश दे रहा है कि देश के गद्दारों को गोली मारो साले को। इस सब के चलते पूरे देश में गृहयुद्ध जैसी स्थिति बन रही है। मजदूर वर्ग को इस युद्ध से बचने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, ना वह बच सकता है। उसे इस चुनौती में क्रांति का भविष्य देखना चाहिए। उसे इस चुनौती को कबूल करना चाहिए, स्वीकार करना चाहिए। उसे फांसीवादियों की आँखों में आँखें डालकर इस चुनौती को स्वीकार करना चाहिए, उसका उत्तर देने के लिए खुद को तैयार करना चाहिए, जिसे ये फांसीवादी देश कह रहे हैं। वह वास्तव में ऐसी जेल है जिसमें हम सबको वे बंदी बनाकर रखना चाहते हैं और जिसके पहरेदार वे खुद बनना चाहते हैं, जिसकी चाबी पूंजीपतियों की जेब में होगी। हम सबका पसीना उनके लिए दौलत बटोरने के, सिक्के गढ़कर उनकी तिजोरियाँ भरने के और हमारा खून उनके राज्य की सीमाओं को भारत के पार फैलाने के काम आएगा। हमारा पसीना उनके मुनाफों के लिए और हमारा खून इन अहमकों के युद्ध के लिए काम आएगा, जंग के लिए काम आएगा। वे हमें तोपों का चारा बनाएँगे। हम अस्वीकार करते हैं, हमें नहीं चाहिए ऐसा हिंदू राष्ट्र। वे हमें गद्दार कह रहे हैं, वे आपको, हमें सबको गद्दार कह रहे हैं, वे देश की करोड़ों करोड़ मेहनत कश जनता को गद्दार कह रहे हैं। वे हमसे घृणा करते हैं, वे हमें लांछित करते हैं। उनके गणित से देशभक्त वही हैं जो आँखें नीची किए, सिर झुकाए, बड़े पूंजीपतियों के मुनाफों के लिए उनकी व्यवस्था को चलाने के लिए काम कर रहे हैं, जो उन्हीं की तरह पूंजीपतियों के क्रीतदास हैं, उनके खरीदे हुए गुलाम हैं, उनके लठैत हैं। मजदूर वर्ग की तरफ़ से हम न सिर्फ़ हिंदू राष्ट्र के इस घृणित सपने को अस्वीकार करते हैं, बल्कि हम उन्हें चुनौती देते हैं कि मजदूर वर्ग और मेहनतकश जनता उनके सपने को कभी पूरा नहीं होने देगी और उन्हें उसी तरह इतिहास के कूड़ेदान में ले जाकर पटकेगी जिस तरह से हमने मुसोलिनी, हिटलर, तोजो और फ्रेंको को पटका था।